हर हर महादेव मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel वैभवन। मेरे चमत्कारी उपाय, ज्योतिष, वास्तु, तंत्र मंत्र, दैनिक राशिफल, व्रत त्योहार, वैदिक पूजा पाठ के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय आपसे मिस ना हो जाए। परेशान बिल्कुल भी ना हो, जीवन में यदि समस्याएं हैं तो शास्त्रों में उसका समाधान भी है।
नमस्कार, मैं हूं वैभव नाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 30 जनवरी के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत दो हज़ार छिहत्तर मास चल रहा है माघ का, तिथि शुक्ल पक्ष की पंचमी की तिथि है, गुरुवार का दिन है, नक्षत्र है उत्तरा भाद्रपद, योग है सिद्ध और करण है बालव। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए वर्तमान नौकरी में पदोन्नति तथा लाभ मिले ऐसी स्थिति आपके लिए बनती है। आज आपको हनुमान चालीसा, बजरंग बाण और हनुमानाष्टक का तीन तीन पाठ जरूर करना चाहिए। गरीब व्यक्ति का अनादर अपमान करने से बचना चाहिए। वृषभ राशि, वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए घर गृहस्थी से संबंधित मामलों पर भी ध्यान देना आपके लिए आज बहुत ही महत्वपूर्ण दिखाई देता है। ओम गोपालाय उत्तर ध्वजाय उत्तर ध्वजाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और धन का व्यय करने से आप बचें। मिथुन राशि, मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए आज अपने संतान पक्ष की पढ़ाई को लेकर के आप चिंतित रह सकते हैं। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए गौ माता की पूजा आराधना करना, उनको अपने हाथ से कुछ रोटी वगैरह खिलाना बहुत ही आपके लिए शुभ होगा। ज्यादा उत्सुकता काम में मत दिखाइए। कर्क राशि, कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए किसी प्रकार की छोटी या बड़ी संपत्ति से संबंधित समस्याओं से आज मुक्ति मिल सकती है। पक्षियों को चावल खिलाना आज आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा, या किसी खुले स्थान पर सतंजा के साथ गुड़ मिला करके भी आप रख सकते हैं। निवेश के लिहाज से यह समय बहुत अच्छा आपके लिए नहीं कहा जा सकता। सिंह राशि, सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आपके प्रयास करने से अधूरे कार्य पूर्ण होंगे। राधा कृष्ण की पूजा आराधना करना आपके लिए विशेष शुभदायी रहने वाला है। निवेश से आपको बचना चाहिए। कन्या राशि, कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए आज कार्यक्षेत्र में सहकर्मियों की तरफ से आपको पूरी मदद मिलेगी। घर में बुजुर्ग महिलाओं का सम्मान करें। खराब स्वास्थ्य को नजरअंदाज आप बिल्कुल न करें। तुला राशि, तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आपको संतान और जीवन साथी के स्वास्थ्य के संबंध में थोड़ी सी चिंता हो सकती है। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए दुर्गा चालीसा का पाठ करना आपके लिए बहुत ही आवश्यक रहेगा। कार्य में अवरोध से मन को निराश आप मत करें। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए निरंतर चली आ रही व्यावसायिक योजना को आज बल मिलेगा। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए श्री सूक्त का पाठ करना चाहिए। किसी के बारे में पहले से कोई धारणा, कोई विचार बना करके नहीं रखना चाहिए। धनुराशि, धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए मित्र मंडली आज आपकी कुछ खर्च करा सकती है अथवा उसके कारण सामाजिक नुकसान हो, ऐसी स्थिति भी दिखती है। तो इस तरीके के क्षति से बचने के लिए हनुमान मंदिर में लाल चंदन का दान करना और सात बार हनुमान चालीसा का पाठ करना आपके लिए आवश्यक होगा। रुपए पैसे के लेन देन में आप सचेत रहें।
मकर राशि। मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए अधिक क्रोध और उत्तेजना आपकी प्रतिष्ठा पर कलंक लगा सकता है। भगवान का, भगवान विष्णु की पूजा आराधना के साथ साथ जिनको भी आप गुरु मानते हैं उनका आशीर्वाद लेकर के आज आपको दिन शुरू करना चाहिए। कार्य की रुकावट से आप तनावग्रस्त बिल्कुल ना हो। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए आज प्रयासरत रहने से व्यापारिक अनुबंध प्राप्त होंगे, नए कॉन्ट्रैक्ट आपको मिल सकते हैं। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का 108 बार जाप करें और मन की चंचलता को आप नियंत्रित करें। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्यक्षेत्र में आर्थिक संकट का सामना करना पड़ सकता है। संध्या काल में तुलसी के पौधे के समक्ष देसी घी का दीपक जला करके दो साबुत लौंग डाल करके तुलसी देवी को प्रणाम करना चाहिए और लंबी दूरी की यात्रा से आपको आज बचना चाहिए। तो दोस्तों, ये तो बात रही आज के बारह राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि रविवार की शाम आपको एक कौन सा छोटा सा उपाय और टोटका करना चाहिए जिससे माता लक्ष्मी खुद चल करके आपके द्वार आए। आइए जानते हैं। जब माता लक्ष्मी किसी से रूठ जाती हैं तो फिर उन्हें उन्हें मनाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है, लेकिन असंभव नहीं होता। अगर जिस घर से माता लक्ष्मी एक बार चली गई तो समझ लें वहां पर गरीबी छा जाएगी, निरंतर धन की कमी बनी रहेगी। हो सकता है कि आप भी इस तरीके की समस्याओं से, धन की कमी आदि से परेशान हो। अगर आप भी रूठी हुई माता लक्ष्मी को मनाना चाहते हैं या अपार धन की प्राप्ति की कामना रखते हैं तो आज जो उपाय और नियम आपको बताने जा रहा हूं इसको बहुत ध्यान से सुनिए और इसको आप जीवन में प्रयोग में लाइए। निश्चित ही माता लक्ष्मी का आगमन जो है वो आपके घर में होगा और आपकी जितनी भी धन से संबंधित समस्याएं हैं उनका एक झटके में निवारण हो जाएगा, आपकी आर्थिक समस्याओं से आपको मुक्ति मिल जाएगी। तो आइए जानते हैं कि यह उपाय क्या है और इसको कैसे करना चाहिए। यदि आप पर मां लक्ष्मी की कृपा कम है, ऐसा आपको अनुभव होता है, तो आप ये उपाय जरूर करें। करना यह है कि शुक्ल पक्ष के पहले रविवार को सायंकाल के समय में एक अभिमंत्रित मोती शंख में चांदी का सिक्का रख करके शंख में जल, शंख को जल से आप भर करके रख दें। अगले दिन अर्थात सोमवार को प्रातःकाल उठते ही जो है उस जल को सबसे पहले आपका काम यही होना चाहिए, बिना कुछ चाय पानी किए कि बासी मुंह आपको उस जल को पी लेना है। इस उपाय से आपके चंद्रदेव की अनुकूलता के साथ ही मां लक्ष्मी की कृपा भी आपके ऊपर बनने लगेगी। जिन लोगों की जन्मपत्रिका में चंद्रमा का बहुत प्रभाव नेगेटिव आ रहा हो, प्रतिकूल चंद्रमा का योग हो, वो भी इस उपाय को करके बहुत अच्छा लाभ ले सकते हैं। तो शुक्ल पक्ष के पहले रविवार से शुरू करके 16 रविवार आपको ये काम करना है। रविवार को सुबह आप नहा धो करके मोती शंख में चांदी का एक सिक्का या चांदी का सिक्का अगर ना हो तो चांदी का एक चौकोर टुकड़ा डाल करके या कोई भी चांदी का आभूषण डाल करके उसको जल से भर दीजिए। पूरे दिन रहने दीजिए, पूरी रात रहने दीजिए और उसको जो है अगले दिन सुबह सोमवार को उस जल को पी लीजिए। तो ये शुक्ल पक्ष के पहले सोमवार से आपको शुरू करना है, रविवार की रात या रविवार के दिन से करना है और सोमवार को आपको ये जलपान करना है शुक्ल पक्ष के पहले सोमवार में, और फिर उसके बाद लगातार 16 रविवार आपको ये टोटका करना है, ये उपाय करना है। कैसी भी दरिद्रता का योग होगा, इस उपाय को करने से आपको आपके दरिद्रता के योग से मुक्ति मिल जाएगी और आपका जो दुख है वो सौभाग्य में बदल जाएगा। मां लक्ष्मी की ऐसी कृपा आपके ऊपर होगी। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि ये छोटे-छोटे उपाय और टोटके जो आपको मेरे YouTube channel से प्राप्त होते हैं ये निश्चित ही पसंद आते होंगे। आप सभी से बार-बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमो नारायण।
मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद।
तो यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूं, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।